सवाल भारतीय किसान यूनियन की स्थापना हुई थी। ए 1975, बी 1980, सी 1986, डी 1990। सही उत्तर है सी 1986। सवाल कार्ल मार्क्स ने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत की सहायता से वर्ग संघर्ष की प्रक्रिया की व्याख्या की? ए. अनुभवजन्य उदारवाद, बी. अस्तित्ववाद, सी. डार्विन के विकास के सिद्धांत, डी. द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। सही उत्तर है डी. द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने मूल रूप से बंगाली में की थी। बी. शक युग के आधार पर भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर में आमतौर पर 22 मार्च को पहला चैत्र होता है और एक लीप वर्ष में 21 मार्च होता है। सी. भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। डी. रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा मूल रूप से बंगाली में रचित गीत जनगण मन को 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा अपने हिंदी संस्करण में राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था। सही उत्तर है ए. राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने मूल रूप से बंगाली में की थी। सवाल वर्तमान कैलेंडर आधारित है। A. Julian calendar, B. Gregorian calendar, C. यहूदी कैलेंडर, डी. मुहम्मडन कैलेंडर। सही उत्तर है बी. ग्रेगोरियन कैलेंडर। सवाल फालुन गोंग एक लोकप्रिय आंदोलन बनता जा रहा है। ए. जापान, बी. चीन, सी. दक्षिण कोरिया, डी. उपरोक्त सभी। सही उत्तर है बी. चीन। सवाल मदर टेरेसा के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए. वो अल्बानिया में पैदा हुई थी। बी. वो 18 साल की उम्र में नन बन गई। सी. वो अपनी मृत्यु के समय भारतीय नागरिक नहीं थी। डी. वो एक बार कलकत्ता में एक शिक्षक थी।
सही उत्तर है सी। वो अपनी मृत्यु के समय भारतीय नागरिक नहीं थी। सवाल मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धार्मिक संस्था कहलाती है। ए. चैरिटी की बहनें, B. Missionaries of charity, C. प्यार का संगठन, डी. सभी के लिए दान। सही उत्तर है बी. मिशनरीज ऑफ चैरिटी। सवाल सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। ए. 21 सितंबर, बी. 15 अगस्त, सी. 21 अप्रैल, डी. 22 जून। सही उत्तर है सी. 21 अप्रैल। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? A. Fateh Singh Rathore, tiger man. B. Suresh Tendulkar, राजनीतिक वैज्ञानिक। सी. मणि कनाल, फिल्म निर्माता। डी. आर एस शर्मा, इतिहासकार। सही उत्तर है बी. सुरेश तेंदुलकर, राजनीतिक वैज्ञानिक। सवाल चीन ने तिब्बत पर कब्जा किया। ए. 1960, बी. उन्नीस सौ उनसठ, सी. उन्नीस सौ इकसठ, डी. उन्नीस सौ बासठ। सही उत्तर है बी. उन्नीस सौ उनसठ। सवाल भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में स्थापित हुआ था। ए. दिसंबर 1970, बी. मार्च 1970, सी. मार्च 1971, डी. दिसंबर 1971। सही उत्तर है डी. दिसंबर 1971। सवाल किस वर्ष यूएसएसआर रूस बन गया? ए. उन्नीस सौ नवासी, बी. उन्नीस सौ नब्बे, सी. उन्नीस सौ इक्यानवे, डी. उन्नीस सौ बानवे। सही उत्तर है सी. उन्नीस सौ इक्यानवे। सवाल जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? ए. 2 अक्टूबर 1990, बी. 3 अक्टूबर 1990, सी. 5 अक्टूबर 1990, डी. 10 अक्टूबर 1990।
सही उत्तर है बी 3 अक्टूबर 1990। सवाल द्वितीय विश्व युद्ध 1941 में संयुक्त राज्य अमेरिका की भागीदारी का मुख्य कारण था। ए. यूरोपीय शक्तियों के बीच युद्ध हुआ। बी. अमेरिकी बैंकरों के पास जर्मनी का ऋण था। सी. संयुक्त राज्य अमेरिका की तटस्थ विदेश नीति। डी. पर्ल हार्बर पर आक्रमण। सही उत्तर है डी. पर्ल हार्बर पर आक्रमण। सवाल संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। A. George Washington, B. John Adams, C. Abraham Lincoln, D. J F Kennedy. सही उत्तर है ए. जॉर्ज वाशिंगटन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति था जिसने राष्ट्रपति के पद से इस्तीफा दे दिया है? A. Bill Clinton, B. Richard Nixon, C. George W Bush, D. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. रिचर्ड निक्सन। सवाल बिशप डेसमंड टूटू का संबंध किस देश से है? ए. दक्षिण Africa, B. Nicaragua, C. Mauritius, D. Namibia. सही उत्तर है ए. दक्षिण अफ्रीका। सवाल चीन में असली कागज बनाने का श्रेय किसे जाता है? A. Tsai Lun, B. Hua Wo, C. Chin, D. Kun Jun. सही उत्तर है ए. त्साई लुन। सवाल निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ए. जमनालाल बजाज, वर्धा में सत्याग्रह आश्रम। B. Dadabhai Naoroji, Bombay association. C. Lala Lajpat Rai, Lahore में राष्ट्रीय विद्यालय। डी. बाल गंगाधर तिलक, सत्यशोधक सभा। सही उत्तर है डी. बाल गंगाधर तिलक, सत्यशोधक सभा।
सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए. भारत से प्रकाशित पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट। बी. अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक महात्मा गांधी। सी. गदर आंदोलन के सक्रिय भागीदार हरदयाल, बाबा हरनाम सिंह और टुंडीलिट। डी. पिट्स इंडिया एक्ट के पारित होने के समय बंगाल के गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो। सही उत्तर है डी. पिट्स इंडिया एक्ट के पारित होने के समय बंगाल के गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. महात्मा गांधी की आत्मकथा मूल रूप से गुजराती भाषा में लिखी गई थी। बी. सैडलर आयोग शिक्षा से जुड़ा है। सी. हिंदू कॉलेज कलकत्ता भारत में अंग्रेजी शिक्षा के प्रसार में मदद करने वाली पहली संस्था है। डी. लाला लाजपत राय को कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित नहीं किया गया था। सही उत्तर है डी. लाला लाजपत राय को कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित नहीं किया गया था। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? ए. बक्सर की लड़ाई 1764, बी. सहायक गठबंधन 1863, सी. भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार 1833, डी. भारत में ब्रिटिश नागरिकों और कंपनियों के लिए ट्रेडों का उद्घाटन 1813। सही उत्तर है बी. सहायक गठबंधन 1863। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म संधि और वर्ष सही सुमेलित है? ए. लखनऊ संधि 1916, बी. गांधी इरविन समझौता 1932, सी. लियाकत अली भुलाभाई देसाई समझौता 1945, डी. शिमला संधि 1946। सही उत्तर है ए. लखनऊ संधि 1916। सवाल भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ। ए. 1965, बी. 1971, सी. 1972, डी. 1973।
सही उत्तर है सी 1972। सवाल किन दो नेताओं ने भारत का दौरा किया और सामाजिक उत्थान के लिए कार्य किया? A Gandhi, Tilak, B Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, C Bipin Chandra Pal, Aurobindo Ghosh, D Gopal Krishna Gokhale, Motilal Nehru. सही उत्तर है ए गांधी, तिलक। सवाल आधिकारिक विग को त्यागने वाले और गांधी टोपी पहनकर सदन की अध्यक्षता करने वाले पहले अध्यक्ष कौन थे? A Satyanarayan Sinha, B doctor Rajendra Prasad, C G V Mavalankar, D Sanjeev Reddy. सही उत्तर है सी जी वी मावलंकर। सवाल भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु निम्नलिखित में से किस तिथि को हुई थी? ए 15 दिसंबर 1956, बी 6 दिसंबर 1956, सी 6 नवंबर 1956, डी 6 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। सही उत्तर है बी 6 दिसंबर 1956। सवाल दो, भीमराव अंबेडकर की कौन सी पुण्यतिथि 2016 में पड़ेगी? ए अट्ठावनवें, बी उनसठवें, सी साठवीं, डी इकसठवीं। सही उत्तर है डी इकसठवीं। सवाल निम्नलिखित में से किस भारतीय को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है? A Rabindranath Tagore, B C Rajagopalachari, C Lala Lajpat Rai, D B R Ambedkar. सही उत्तर है ए रविंद्रनाथ टैगोर। सवाल रविंद्रनाथ टैगोर की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? ए अठारह सौ उनहत्तर, बी उन्नीस सौ ग्यारह, सी उन्नीस सौ इकतालीस, डी सत्रह सौ पैंसठ।
सही उत्तर है सी 1941। सवाल निम्नलिखित में से किसने रविंद्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी कहा था? A. Maulana Abul Kalam Azad, B. Mahatma Gandhi, C. Doctor Rajendra Prasad, D. Subhash Chandra Bose. सही उत्तर है बी. महात्मा गांधी। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में सही नहीं है? ए. उन्होंने प्राचीन भारत और इसकी संस्कृति की महिमा गाई। बी. वो शिवाजी और गुरु गोविंद सिंह को राष्ट्र निर्माता के रूप में मानते थे। सी. उनके कई गीत मराठों के वीरता का खंडन करते हैं। डी. उन्होंने स्वदेशी आंदोलन के आर्थिक पहलुओं का समर्थन किया। सही उत्तर है डी. उन्होंने स्वदेशी आंदोलन के आर्थिक पहलुओं का समर्थन किया। सवाल, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया है? A. Lal Bahadur Shastri, B. Subhash Chandra Bose, C. Devi Lal, D. Morarji Desai. सही उत्तर है ए. लाल बहादुर शास्त्री। सवाल किसने कहा था स्वतंत्रता लगभग पहुंच के भीतर है, हमें इसे जब्त करना होगा? A. Mahatma Gandhi, B. Subhash Chandra Bose, C. Jawaharlal Nehru, D. Shaukat Ali. सही उत्तर है ए. महात्मा गांधी। सवाल बहुचर्चित गॉड पार्टिकल है। A. Neutrino, B. Lepton, C. Higgs boson, D. Meson. सही उत्तर है सी. Higgs boson. सवाल निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ए. ऑप्टिक फाइबर प्रकाश तरंगे, B. Android voice input, C. Large hadron God particle collider, D. लाल ग्रह मंगल।
सही उत्तर है बी एंड्रॉयड वॉइस इनपुट। सवाल भौतिकी की वो शाखा जो अति सूक्ष्म कणों की गति से संबंधित है कहलाती है। ए फील्ड थ्योरी, बी कण भौतिकी, सी क्वांटम यांत्रिकी, डी परमाणु भौतिकी। सही उत्तर है सी क्वांटम यांत्रिकी। सवाल विज्ञान का वो क्षेत्र जो मानव और मशीन के बीच स्वचालन और संचार का अध्ययन करता है कहलाता है। A hydroponics, B cryogenics, C dietetics, D cybernetics. सही उत्तर है डी साइबरनेटिक्स। सवाल नवीनतम एंड्रॉयड मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम 6.0 का नाम है। A marshmallow, B jelly bean, C KitKat, D lollipop. सही उत्तर है ए मार्शमेलो। सवाल समय मापन का विज्ञान है। ए होरोलॉजी, बी ब्रह्मांड विज्ञान, सी टोमोग्राफी, डी जल विज्ञान। सही उत्तर है ए होरोलॉजी। सवाल घर्षण और स्नेहन का अध्ययन है। A cryogenics, B selenology, C horology, D tribology. सही उत्तर है डी ट्राइबोलॉजी। सवाल विज्ञान के किस क्षेत्र में हम व्हाइट ड्वार्फ के बारे में जानेंगे? ए खगोल विज्ञान, बी कृषि, सी आनुवंशिकी, डी नृविज्ञान। सही उत्तर है ए खगोल विज्ञान। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ए वायुयान के विशेष रबड़ के टायरों को थोड़ा कंडक्टिंग बनाया जाता है। बी नीली तरंगें प्रकाश की बैंगनी तरंगों से अधिक बिखरती हैं ताकि आकाश नीला दिखाई दे न कि बैंगनी। सी गीले बालों के माध्यम से चलने वाली कंघी कागज के छोटे टुकड़ों को आकर्षित नहीं करती है। डी ज्वलनशील सामग्री ले जाने वाले वाहनों में आमतौर पर जमीन को छूने वाली धातु की रस्सी होती है।
सही उत्तर है बी. नीली तरंगें प्रकाश की बैंगनी तरंगों से अधिक बिखरती हैं ताकि आकाश नीला दिखाई दे न कि बैंगनी। सवाल राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला स्थित है। A. New Delhi, B. Chennai, C. Bengaluru, D. Kolkata. सही उत्तर है ए. नई दिल्ली। सवाल राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला स्थित है। A. Lucknow, B. New Delhi, C. Pune, D. Hyderabad. सही उत्तर है सी. पुणे। सवाल Tata Institute of Fundamental Research स्थित है। A. Bangalore, B. Kolkata, C. Delhi, D. Mumbai. सही उत्तर है डी. मुंबई। सवाल लेजर का पूर्ण रूप है। ए. विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा लोक प्रवर्धन, बी. विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा प्रकाश प्रवर्धन, सी. विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा स्थानीय रूप से प्रवर्धित, डी. रेडियो के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा प्रकाश प्रवर्धन। सही उत्तर है बी. विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा प्रकाश प्रवर्धन। सवाल लेजर उत्पादन करने की एक युक्ति है। ए. सहज विकिरण, बी. बिखरा हुआ विकिरण, सी. बिखरे हुए विकिरण, डी. उत्तेजित विकिरण। सही उत्तर है डी. उत्तेजित विकिरण। सवाल विश्व की सबसे ऊंची भू आधारित दूरदर्शी वेधशाला स्थित है। A. Colombia, B. Bharat, C. Nepal, D. Switzerland. सही उत्तर है बी. भारत। सवाल वह वैज्ञानिक कौन है जिसके सम्मान में चंद्र एक्सरे टेलीस्कोप का नाम रखा गया है? A. Chandrasekhar Venkata Raman, B. Jagdish Chandra Bose, C. Prafulla Chandra Roy, D. Subrahmanyan Chandrasekhar.
सही उत्तर है डी सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। सवाल अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन है? A Yuri Gagarin, B Alan Shepard, C S Titov, D John Young. सही उत्तर है ए यूरी गगारिन। सवाल निम्नलिखित में से कौन विश्व की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री है? A Bachendri Pal, B Junko Tabei, C Valentina Tereshkova, D Sally Ride. सही उत्तर है सी वैलेंटीना तेरेशकोवा। सवाल चंद्रमा है ए एक सितारा, बी एक ग्रह, सी एक उपग्रह, डी एक उल्कापिंड। सही उत्तर है सी एक उपग्रह। सवाल न्यूक्लियर रिएक्टर टाइम बम के लेखक कौन है? A C C Park, B E P Odum, C S Polaki, D Takashi Hirose. सही उत्तर है डी ताकाशी हिरोसे। सवाल निम्नलिखित में से किस जोड़ी का उपयोग सामान्य टॉर्च सेल के टर्मिनलों को बनाने के लिए किया जाता है? A zinc carbon, B copper zinc, C zinc cadmium, D carbon copper. सही उत्तर है ए जिंक कार्बन। सवाल जीआईएफ का अर्थ है? ए भौगोलिक छवि प्रारूप, बी वैश्विक छवि प्रारूप, सी ग्राफिकल इंटरचेंज प्रारूप, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी ग्राफिकल इंटरचेंज प्रारूप। सवाल जीपीएस निम्नलिखित में से किसके लिए है? ए ग्रीनविच ध्रुवीय उपग्रह, बी वैश्विक पुलिस निगरानी, C global positioning system, D सामान्य प्रशांत सर्वेक्षण।
सही उत्तर है सी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। सवाल ए टी एम साधन। ए स्वचालित लेन देन मशीन, बी स्वचालित स्थानांतरण मशीन, सी स्वचालित टेलर मशीन, डी अग्रिम लेन देन मशीन। सही उत्तर है सी स्वचालित टेलर मशीन। सवाल ब्लैक होल। ए कोई विकिरण उत्सर्जित नहीं करता है, बी यूवी विकिरण को अवरक्त में परिवर्तित करता है, सी अपने ऊपर पड़ने वाले सभी विकिरणों को अवशोषित कर लेता है, डी एक काल्पनिक अवधारणा है। सही उत्तर है सी अपने ऊपर पड़ने वाले सभी विकिरणों को अवशोषित कर लेता है। सवाल धूमकेतु की पूंछ हमेशा इशारा करती है। ए सूर्य से दूर, बी सूर्य की ओर, सी उत्तर पूर्व की ओर, डी दक्षिण पूर्व की ओर। सही उत्तर है ए सूर्य से दूर। सवाल अत्यधिक सघन तारे कहलाते हैं। ए सुपरनोवा, बी न्यूट्रॉन सितारे, सी बाइनरी सितारे, डी क्षुद्रग्रह। सही उत्तर है बी न्यूट्रॉन सितारे। सवाल भारत के कुल ऊर्जा उत्पादन में परमाणु ऊर्जा का प्रतिशत है। ए साठ प्रतिशत, बी सत्ताईस प्रतिशत, सी दस प्रतिशत, डी तीन प्रतिशत। सही उत्तर है डी तीन प्रतिशत। सवाल इक्कीसवीं सदी की कौन सी तकनीक उपकरण लघुकरण में चमत्कार कर सकती है? ए परमाणु लेजर तकनीक, बी नैनो प्रौद्योगिकी, सी जीनोलॉजी, डी हाइड्रोपोनिक्स। सही उत्तर है बी नैनो प्रौद्योगिकी। सवाल नैनोपार्टिकल का आकार किसके बीच होता है? ए सौ एन एम से एक हजार एन एम, बी शून्य दशमलव एक एन एम से एक एन एम, सी एक एन एम से सौ एन एम, डी शून्य दशमलव शून्य एक एन एम से शून्य दशमलव एक एन एम।
सही उत्तर है सी एक एनएम से सौ एनएम। सवाल, नैनो प्लग का संबंध है। ए एक छोटी गोली, बी एक छोटी सुनवाई सहायता, सी एक छोटा रॉकेट लॉन्चर, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी एक छोटी सुनवाई सहायता। सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए नैनो या माइनस एक सौ बीस डीबी तक ध्वनि स्तर का पता लगा सकता है। बी नैनो या माइनस साठ डीबी जितनी कम ध्वनि का पता लगा सकता है। सी नैनो कान में एक एकल सिलिका नैनोकण होते हैं। डी नैनो ईयर में सिंगल सिल्वर नैनोपार्टिकल्स होते हैं। सही उत्तर है बी नैनो या माइनस साठ डीबी जितनी कम ध्वनि का पता लगा सकता है। सवाल, भारहीनता की स्थिति में मोमबत्ती की लौ का आकार होगा। एक लंबे समय तक, बी छोटा, सी गोलाकार, डी लगातार। सही उत्तर है सी गोलाकार। सवाल, एनरॉन पावर प्रोजेक्ट कहाँ स्थित है? A Kalol, B Ahmednagar, C Virar, D Dabhol. सही उत्तर है डी दाभोल। सवाल, हाइड्रोकार्बन विजन 2025 संबंधित है। ए पेट्रोलियम उत्पादों का भंडारण, बी यूरो आई और यूरो दो वाहन, सी ग्रीन हाउस प्रभाव, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ए पेट्रोलियम उत्पादों का भंडारण। सवाल, भारत ने परमाणु हथियारों के अप्रसार की संधि पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है। ए ये भेदभावपूर्ण है, बी ये भारत की परमाणु सैन्य क्षमता को धीमा कर देगा, सी ये परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग के खिलाफ है, डी ये ताकत दक्षिण एशियाई क्षेत्र में संतुलन को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है।
सही उत्तर है ए, ये भेदभावपूर्ण है। सवाल, नैनो हमिंगबर्ड है। ए, अब तक अनदेखे हमिंगबर्ड की एक नई प्रजाति। बी, एक बेहद छोटी इलेक्ट्रिक कार जो 360 मोड़ ले सकती है। सी, यूएसए में विकसित जेब आकार का मानव रहित जासूसी विमान। डी, मधुमक्खी की एक नई किस्म। सही उत्तर है सी, यूएसए में विकसित जेब आकार का मानव रहित जासूसी विमान। सवाल, भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2001 की थीम थी। ए, खाद्य पोषण और पर्यावरण सुरक्षा। बी, शुद्ध विज्ञान में रुचि में गिरावट को गिरफ्तार करें। सी, भारत ऊर्जा आत्मनिर्भर बनाओ। डी, मेक इंडिया आई टी महाशक्ति। सही उत्तर है ए, खाद्य पोषण और पर्यावरण सुरक्षा। सवाल, वाहनों के इंजन को ठंडा करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? A, polygraph, B, turbine, C, radiator, D, चतुर्भुज। सही उत्तर है सी, रेडिएटर। सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित नहीं है? A, DST, B, CSIR, C, ICSSR, D, DAE. सही उत्तर है सी, आईसीएसएसआर। सवाल, स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा प्रदान की जाती है। A, manual binding, B, battery, C, liquid crystal, D, हमारे हाथ के विभिन्न आंदोलनों। सही उत्तर है डी, हमारे हाथ के विभिन्न आंदोलनों। सवाल, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर इटर परियोजना का निर्माण किया जाना है? ए, उत्तरी स्पेन, बी, दक्षिणी फ्रांस, सी, पूर्वी जर्मनी, डी, दक्षिणी इटली।
सही उत्तर है बी दक्षिणी फ्रांस। सवाल ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने ग्रेविटी ट्रैक्टर बनाया है। निम्नलिखित में से इसे पहचानिए। ए सार्वजनिक परिवहन में उपयोग की जाने वाली दो मंजिला जुगाड़ प्रकार की ट्रैक्टर ट्रॉली। बी सार्वजनिक सड़कों को साफ करने के लिए एक तंत्र वाला ट्रैक्टर और चलाने के लिए किफायती है। सी बुलेट ट्रेन शक्तिशाली चुंबकों की सहायता से पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत पर चलती है। डी एक तंत्र के साथ एक अंतरिक्ष यान जो क्षुद्रग्रहों को पृथ्वी से टकराने से रोकेगा। सही उत्तर है डी एक तंत्र के साथ एक अंतरिक्ष यान जो क्षुद्रग्रहों को पृथ्वी से टकराने से रोकेगा। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा देश परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह का सदस्य नहीं है? ए चीन, B New Zealand, C Ireland, D Iran. सही उत्तर है डी ईरान। सवाल न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप द्वारा भारत पर प्रतिबंध हटाए जाने के बाद कौन सा देश पहला था जिसने भारत को असैन्य परमाणु प्रौद्योगिकी की आपूर्ति की अनुमति देने वाले समझौते पर हस्ताक्षर किए? A USA, B Italy, C रूस, डी फ्रांस। सही उत्तर है डी फ्रांस। सवाल कभी कभी समाचारों में देखा जाने वाला शब्द इंड एआरसी का नाम है। ए एक स्वदेशी रूप से विकसित रडार प्रणाली को भारतीय रक्षा में शामिल किया गया। बी हिंद महासागर रिम के देशों को सेवाएं प्रदान करने के लिए भारत का उपग्रह। सी अंटार्कटिक क्षेत्र में भारत द्वारा स्थापित एक वैज्ञानिक प्रतिष्ठान। डी वैज्ञानिक रूप से आर्कटिक क्षेत्र का अध्ययन करने के लिए भारत के पानी के नीचे वेधशाला। सही उत्तर है डी वैज्ञानिक रूप से आर्कटिक क्षेत्र का अध्ययन करने के लिए भारत के पानी के नीचे वेधशाला। सवाल दक्षिण गंगोत्री स्थित है। A Uttarakhand, B Arctic, C Himalaya, D Antarctica.
सही उत्तर है डी अंटार्कटिका। सवाल अंटार्कटिक अनुसंधान के लिए स्थापित पहला भारतीय स्टेशन कहा जाता है। ए दक्षिण गंगोत्री, ब दक्षिणी यमुनोत्री, सी अंटार्कटिका, ड गोदावरी। सही उत्तर है ए दक्षिण गंगोत्री। सवाल हाल ही में अंटार्कटिका में स्थापित अनुसंधान केंद्र को कहा जाता है। ए भारती, ब दक्षिणी गंगोत्री, सी मैत्री, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ए भारती। सवाल भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित किए जा रहे नए अनुसंधान केंद्र का नाम है। ए दक्षिण गंगोत्री, बी भारती, ग दक्षिणायन, डी मैत्री। सही उत्तर है बी भारती। सवाल निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए आइसोबार दबाव वायु, बी आइसोहाइट ऊंचाई, सी आइसोलाइन हिमपात, डी आइसोबात गहराई। सही उत्तर है सी आइसोलाइन हिमपात। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा पानी के शरीर में घनत्व ढाल दिखाता है? A ecoline, B halocline, C pycnocline, D thermocline. सही उत्तर है सी पाइक्नोक्लाइन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा विमान नहीं है? A Jaguar, B Dornier minus दो सौ अट्ठाईस, सी सरत, बी एम पी द्वितीय, डी मिग सत्ताईस एम। सही उत्तर है सी सरत, बी एम पी द्वितीय। सवाल मैं मिल्की वे का नागरिक हूँ उपरोक्त कथन द्वारा जिम्मेदार ठहराया गया है। A Archana Sharma, B Kalpana Chawla, C Satish Dhawan, D Vikram Sarabhai. सही उत्तर है बी कल्पना चावला। सवाल पहला भारी जल संयंत्र स्थापित किया गया था। A Bangalore, B Bhopal, C Nangal, D Hyderabad.
सही उत्तर है सी नंगल। सवाल निम्नलिखित में से कौन प्रकृति में पैरामैग्नेटिक है? ए लोहा, B hydrogen, C oxygen, D nitrogen. सही उत्तर है सी ऑक्सीजन। सवाल निम्न में से कौन सा कमरे के तापमान पर तरल रूप में है? A lithium, B sodium, C francium, D cerium. सही उत्तर है सी फ्रांसियम। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी धातु चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होती है? ए लोहा, B nickel, C cobalt, D aluminium. सही उत्तर है डी एल्यूमीनियम। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा गैर विद्युत चुंबकीय तत्व है? एक nickel, B cobalt, C chromium, D copper. सही उत्तर है डी कॉपर। सवाल चुंबकीय सुई किस ओर इशारा करती है? ए पूर्व, बी पश्चिम, सी उत्तर, डी आकाश। सही उत्तर है सी उत्तर। सवाल टेप रिकॉर्डर के टेप को निम्नलिखित में से किससे लेपित किया जाता है? A copper sulphate, B ferromagnetic powder, C zinc oxide, D बुध। सही उत्तर है बी फेरोमैग्नेटिक पाउडर। सवाल घड़ी में क्वार्ट्ज क्रिस्टल की कार्यप्रणाली किस पर आधारित है? ए फोटोइलेक्ट्रिक प्रभाव, बी जॉनसन प्रभाव, सी पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव, डी एडिसन प्रभाव। सही उत्तर है सी पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव। सवाल एक इलेक्ट्रॉनिक घड़ी में एक पेंडुलम घड़ी के पेंडुलम के अनुरूप घटक है। A A transistor, B crystal थरथरान वाला, C diode, D balance wheel.
सही उत्तर है बी. क्रिस्टल थरथरानवाला। सवाल लिक्विड क्रिस्टल का प्रयोग किया जाता है। ए. कलाई घड़ियां, बी. प्रदर्शन उपकरण, सी. पॉकेट कैलकुलेटर, डी. उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी. उपरोक्त सभी। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए. राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान, गोवा। बी. भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र, हैदराबाद। सी. राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान, चेन्नई। डी. अंटार्कटिक अध्ययन केंद्र, बेंगलोर। सही उत्तर है डी. अंटार्कटिक अध्ययन केंद्र, बेंगलोर। सवाल निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? ए. विक्रम साराभाई, श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र। बी. इसरो उपग्रह केंद्र, Thumba. C. Sharp centre, Bangalore. D. अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, अहमदाबाद। सही उत्तर है डी. अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, अहमदाबाद। सवाल भारतीय प्राकृतिक चिकित्सा एवं यौगिक विज्ञान संस्थान स्थित है। A. Pune, B. Lucknow, C. Hyderabad, D. Bangalore. सही उत्तर है डी. बेंगलोर। सवाल दुनिया की सबसे सटीक घड़ी जो हर 30 करोड़ साल में सिर्फ एक सेकंड खोती है का इस्तेमाल करती है। ए. क्वार्ट्ज परमाणु, बी. सिलिकॉन परमाणु, सी. स्ट्रोटियम परमाणु, डी. जिंक परमाणु। सही उत्तर है सी. स्ट्रोटियम परमाणु। सवाल कार्बन माइक्रोफोन का सबसे अच्छा उपयोग किया जाता है। A. Dynamo, B. Telephone, C. Transformer, D. इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. टेलीफोन। सवाल ग्रहों की गति के नियमों को प्रतिपादित किया था। A. Newton, B. Kepler, C. Galileo, D. Copernicus.
सही उत्तर है बी केपलर। सवाल चुंबकीय अनुनाद इमेजिंग एमआरआई किस घटना पर आधारित है? ए परमाणु चुंबकीय अनुनाद, बी इलेक्ट्रॉन स्पिन अनुनाद, सी इलेक्ट्रॉन अनुचुंबकीय अनुनाद, डी मानव ऊतकों के डिमैग्नेटिज्म। सही उत्तर है ए परमाणु चुंबकीय अनुनाद। सवाल सोलह शो है A A computer program, B चंद्रमा छोटी गाड़ी, सी एक जूते का नर्म एकमात्र, डी सौर रिक्शा। सही उत्तर है डी सौर रिक्शा। सवाल साइटोट्रॉन वो युक्ति है जिससे उत्पादन होता है। ए विद्युत ऊर्जा, बी कृत्रिम जलवायु, सी ध्वनि, डी स्क्रीन पर चित्र। सही उत्तर है बी कृत्रिम जलवायु। सवाल एशिया का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ स्थापित किया गया था? A Chennai, B Bangalore, C Roorkee, D इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है सी रुड़की। सवाल भारत में मीट्रिक प्रणाली की शुरुआत कब हुई? ए एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन, बी दो अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन, सी एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन, डी एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन। सही उत्तर है सी एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन। सवाल एक टैचियन का अर्थ है। ए एक कण प्रकाश की गति से तेजी से आगे बढ़ रहा है। बी भारी परमाणु नाभिक का एक घटक। सी वायु में ध्वनि के वेग से अधिक गति करने वाला कण। डी जाली कंपन की एक मात्रा। सही उत्तर है ए एक कण प्रकाश की गति से तेजी से आगे बढ़ रहा है। सवाल वाटर जेट टेक्नोलॉजी का अनुप्रयोग होता है। ए सिंचाई, बी खानों की ड्रिलिंग, सी अग्निशमन, डी भीड़ नियंत्रण।
सही उत्तर है बी खानों की ड्रिलिंग। सवाल जब किसी सूचना को टेलीफोन पर डायल किया जाता है और टेलीविजन स्क्रीन पर पढ़ा जाता है तो इसे जाना जाता है। A telex, B telefax, C teletext, D teleprocessing. सही उत्तर है बी टेलीफैक्स। सवाल लेजर बीम का प्रयोग किया जाता है। ए कैंसर का इलाज, बी दिल का इलाज, सी आंख का इलाज, डी गुर्दे का उपचार। सही उत्तर है सी आंख का इलाज। सवाल खनिज है। ए तरल पदार्थ, बी अकार्बनिक ठोस, सी गैसें, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है बी अकार्बनिक ठोस। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए वाई दो के कंप्यूटर, बी गठिया यूरिक एसिड, सी ध्वनि प्रदूषण डेसिबल, डी अडोब हार्डवेयर। सही उत्तर है डी अडोब हार्डवेयर। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए जॉन हॉपकिंस होम्योपैथी के संस्थापक थे। बी आइजैक न्यूटन ने विकास के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। सी कार्बन मोनोऑक्साइड अधिक वायु प्रदूषण पैदा करता है। डी वास्को डी गामा ने अमेरिका की खोज की। सही उत्तर है सी कार्बन मोनोऑक्साइड अधिक वायु प्रदूषण पैदा करता है। सवाल ओटो हैन ने परमाणु बम की खोज किसके सिद्धांत से की? ए यूरेनियम विखंडन, बी परमाणु विखंडन, सी अल्फा विकिरण, डी गामा विकिरण। सही उत्तर है बी परमाणु विखंडन। सवाल परमाणु बम के सिद्धांत पर आधारित है। ए परमाणु विखंडन, बी परमाणु सम्मिलन, सी परमाणु स्पैलेशन, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है ए. परमाणु विखंडन। सवाल निम्नलिखित में से किसने लिखा था? महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारत का उद्धार नहीं होगा। A. M A Jinnah, B. Clement Richard Attlee, C. Winston Churchill, D. Subhash Chandra Bose. सही उत्तर है डी. सुभाष चंद्र बोस। सवाल, बाकी सब कुछ प्रतीक्षा कर सकता है, लेकिन कृषि नहीं। उपरोक्त कथन का श्रेय दिया जाता है। A. Jagjivan Ram, B. Jawaharlal Nehru, C. Mahatma Gandhi, D. Sardar Patel. सही उत्तर है बी. जवाहरलाल नेहरू। सवाल, बंबई में पहली कपड़ा मिल किस वर्ष स्थापित की गई थी? ए. 1842, बी. 1845, सी. 1850, डी. अठारह सौ चौवन। सही उत्तर है डी. अठारह सौ चौवन। सवाल, राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? A. Surendra Nath Banerjee, B. R. C. Dutt, C. Dadabhai Naoroji, D. Gokhale. सही उत्तर है सी. दादाभाई नौरोजी। सवाल, भारत में बॉय स्काउट्स और सिविल गाइड्स आंदोलन के संस्थापक थे। A. Charles Andrews, B. Robert Montgomery, C. Richard Mandir, D. Baden Powell. सही उत्तर है डी. बाडेन पॉवेल। सवाल, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. रोलेट एक्ट ने लोकप्रिय क्रोध की लहर पैदा की और जलियांवाला बाग नरसंहार का नेतृत्व किया। बी. सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। C. Bhagat Singh Hindustan Republican Socialist Association के संस्थापकों में से एक थे। डी. 1931 में कराची में कांग्रेस अधिवेशन ने गांधी इरविन समझौते का विरोध किया।
सही उत्तर है डी 1931 में कराची में कांग्रेस अधिवेशन ने गांधी इरविन समझौते का विरोध किया। सवाल कथन, मैं एक समाजवादी और एक गणतंत्रवादी हूँ और राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं करता, किससे संबंधित है? A Narendra Dev, B Achyut Patwardhan, C Jayaprakash Narayan, D Jawaharlal Nehru. सही उत्तर है डी जवाहरलाल नेहरू। सवाल निम्नलिखित में से किसे भारत में साम्यवाद के महायाजक के रूप में वर्णित किया गया था? A Jawaharlal Nehru, B Acharya Narendra Dev, C M R Masani, D Ashok Mehta. सही उत्तर है ए जवाहरलाल नेहरू। सवाल निम्नलिखित में से कौन जवाहरलाल नेहरू का जीवनी लेखक है? A Frank Morris, B Dom Morris, C Louis Fischer, D Webb Miller. सही उत्तर है ए फ्रैंक मोरिस। सवाल द्वैत शासन का जनक किसे कहा जाता है? A Lord Clive, B Hector Munro, C Lord Macaulay, D Sir Lionel Curtis. सही उत्तर है डी सर लियोनल कार्टिस। सवाल वर्ष 1945 में नागासाकी, जापान में गिराए गए बमों में किस विखंडनीय पदार्थ का प्रयोग किया गया था? A sodium, B potassium, C plutonium, D uranium. सही उत्तर है सी प्लूटोनियम। सवाल किस देश ने प्रथम तीन डी टेलीविजन प्रसारण का परीक्षण शुरू किया है? ए यूके, बी चीन, सी अमेरिका, डी दक्षिण अफ्रीका। सही उत्तर है सी अमेरिका। सवाल साइकिल, कार आदि में बॉल बेयरिंग का उपयोग किया जाता है क्योंकि ए पहिया और धुरी के बीच संपर्क का वास्तविक क्षेत्र बढ़ जाता है, बी पहिया और धुरी के बीच संपर्क के प्रभावी क्षेत्र में वृद्धि हुई है, सी पहिया और धुरी के बीच संपर्क का प्रभावी क्षेत्र कम हो गया है, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है सी. पहिया और धुरी के बीच संपर्क का प्रभावी क्षेत्र कम हो गया है। सवाल निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सा कालानुक्रमिक क्रम में तीसरे स्थान पर है? ए. चंपारण आंदोलन, बी. असहयोग आंदोलन, सी. भारत छोड़ो आंदोलन, डी. दांडी मार्च। सही उत्तर है डी. दांडी मार्च। सवाल 1947 के बाद किस महिला ने भारतीय राजनीति में सबसे बड़ा योगदान दिया? A. Aruna Asaf Ali, B. Kamla Rani Singh, C. Tarkeshwari Sinha, D. Rabari Devi. सही उत्तर है ए. अरुणा आसफ अली। सवाल, ये हमारी भूल होगी यदि हम लीग के नेताओं की हिंसा और असभ्य हमलों के सामने बिहार के लोगों और उनकी सरकार को असुरक्षित छोड़ दें। सन 1946 में ये किसने बताया था? A. Mahatma Gandhi, B. Jawaharlal Nehru, C. Rajendra Prasad, D. Sardar Patel. सही उत्तर है डी. सरदार पटेल। सवाल 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग किसने उठाई थी? A. Maulana Muhammad Ali, B. Pandit Jawaharlal Nehru, C. Mahatma Gandhi, D. Maulana Hasrat Mohani. सही उत्तर है डी. मौलाना हसरत मोहानी। सवाल मो भारत के बंटवारे के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार Ali Jinnah? A. Lord Curzon, B. Lord Irwin, C. Lord Linlithgow, D. Lord Mountbatten. सही उत्तर है डी. लॉर्ड माउंटबेटन। सवाल निम्नलिखित में से किसने 31 दिसंबर 1928 को दिल्ली में आयोजित सर्वदलीय मुस्लिम सम्मेलन की अध्यक्षता की? A. Aga Khan, B. M A Jinnah, C. Faiz Hussain, D. Karim Jalal.
सही उत्तर है ए. आगा खान। सवाल हिंदू महासभा के अगस्त 1923 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? A. Swami Shraddhanand, B. Rajendra Prasad, C. Lala Lajpat Rai, D. Pandit Madan Mohan Malviya. सही उत्तर है डी. पंडित मदन मोहन मालवीय। सवाल उन वर्षों की पहचान करें जो क्रमशः भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और आरएसएस की स्थापना के सबसे करीब हैं। ए. 1915, 1914, बी. 1925, 1925, सी. 1928, 1929, डी. 1925, 1939। सही उत्तर है बी. 1925, 1925। सवाल सीमांत गांधी का वास्तविक नाम है? A. Purushottam Das Tandon, B. Netaji Subhash Chandra Bose, C. Abdul Ghaffar Khan, D. Maulana Abul Kalam Azad. सही उत्तर है सी. अब्दुल गफ्फार खान। सवाल निम्नलिखित में से किसे सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? A. Maulana Abul Kalam Azad, B. Khan Abdul Ghaffar Khan, C. Jatin Das, D. Maulana Muhammad Ali. सही उत्तर है बी. खान अब्दुल गफ्फार खान। सवाल खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा अंग्रेजों के विरुद्ध चलाए गए आंदोलन का क्या नाम था? ए. लाल शर्ट, बी. भारत छोड़ो, सी. खिलाफत, ड. इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ए. लाल शर्ट। सवाल निम्नलिखित में से किसने डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने ये कहकर कि अंबेडकर पर एक सौम्य ब्रिटिश सरकार द्वारा उनका नेतृत्व थोपा गया है क्योंकि राष्ट्रवादी नेताओं को शर्मिंदा करने के लिए उनकी सेवाएं आवश्यक थीं। A. Mahatma Gandhi, B. Subhash Chandra Bose, C. Doctor B S Munje, D. Sir Mirza Ismail.
सही उत्तर है C doctor B S Moonje. सवाल त्रिपुरा का मूल राज्य 20वीं शताब्दी की शुरुआत में स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हो गया क्योंकि ए. त्रिपुरा के राजा हमेशा ब्रिटिश विरोधी थे। बी. बंगाल के क्रांतिकारियों ने त्रिपुरा में शरण ली। सी. राज्य की जनजातियां प्रचंड स्वतंत्रता प्रेमी थीं। डी. पहले से ही कुछ समूह राजशाही और उसके रक्षक अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे। सही उत्तर है बी. बंगाल के क्रांतिकारियों ने त्रिपुरा में शरण ली। सवाल राजेंद्र प्रसाद के थे। A. Uttar Pradesh, B. Bihar, C. Madhya Pradesh, D. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. बिहार। सवाल महान कवि रविंद्रनाथ टैगोर जब थे तब एक महान चित्रकार के रूप में उभरे। ए. सात साल, बी. बीस साल, सी. पचास साल, डी. सत्तर साल। सही उत्तर है डी. सत्तर साल। सवाल जगत नारायण लाल को भेजा गया। A. Bankipur jail, B. Shivir jail, C. Bhagalpur jail, D. Hazaribagh jail. सही उत्तर है डी. हजारीबाग जेल। सवाल कस्तूरबा और महादेव देसाई की समाधियां किसके परिसर में स्थित हैं? A. Aga Khan palace, Pune, B. Yerwada jail, C. Ahmednagar Qila jail, D. Alipore central jail. सही उत्तर है ए. आगा खान पैलेस, पुणे। सवाल कस्तूरबा गांधी की समाधि किसके परिसर में स्थित है? A. Alipore central jail, B. Ahmednagar Qila jail, C. Aga Khan palace Pune, D. Yerwada jail. सही उत्तर है सी. आगा खान पैलेस पुणे। सवाल निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस के आधिकारिक इतिहास के लेखक थे? A. C. Rajagopalachari, B. J B Kripalani, C. Pattabhi Sitaramayya, D. Sardar Patel.
सही उत्तर है सी. पट्टाभी सीतारमैया। सवाल भारत में औपनिवेशिक काल के दौरान विटली आयोग का उद्देश्य क्या था? ए. आगे के राजनीतिक सुधारों के लिए भारत की फिटनेस की समीक्षा करने के लिए। बी. श्रम की मौजूदा स्थितियों पर रिपोर्ट करने और सिफारिशें करने के लिए। सी. भारत के लिए वित्तीय सुधारों के लिए एक योजना तैयार करने के लिए। डी. भारत में सिविल सेवाओं के लिए एक व्यापक योजना विकसित करने के लिए। सही उत्तर है बी. श्रम की मौजूदा स्थितियों पर रिपोर्ट करने और सिफारिशें करने के लिए। सवाल Catherine Mayo, Aldous Huxley, Charles Andrews और विलियम डिग्बी के बीच सामान्य संबंध क्या था? ए. उन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की स्थिति पर टिप्पणियां लिखीं। बी. वे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समर्थक थे। सी. वे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के विरोधी थे। डी. वे महात्मा गांधी के मित्र थे। सही उत्तर है ए. उन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की स्थिति पर टिप्पणियां लिखीं। सवाल बंगाल के अकाल का वर्ष जिसमें लाखों लोग मारे गए हैं। ए. 1942, बी. 1943, सी. 1944, डी. 1945। सही उत्तर है बी. 1943। सवाल लोगों के बीच वैश्विक शांति और सहयोग स्थापित करने के लिए जवाहरलाल नेहरू द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा पेश की गई थी? ए. गुटनिरपेक्षता, बी. पंचशील, सी. शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ए. गुटनिरपेक्षता। सवाल 15 अगस्त 1947 के बाद भारत का कौन सा भाग पुर्तगालियों के नियंत्रण में रहा? A. Goa, B. Sikkim, C. Pondicherry, D. Andaman और निकोबार। सही उत्तर है ए. गोवा। सवाल 15 अगस्त 1947 के बाद भी भारत में किस औपनिवेशिक सत्ता के विरुद्ध स्वतंत्रता संग्राम जारी रखना पड़ा? एक French, B. Dutch, C. British, D. पुर्तगाली।
सही उत्तर है डी पुर्तगाली। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन जवाहरलाल नेहरू के लिए सही नहीं है? ए. वो समाजवाद से प्रभावित था। बी. वो ब्रिटिश उदारवाद से प्रभावित थे। सी. वो महात्मा गांधी से प्रभावित थे। डी. वो जर्मन राष्ट्रवाद से प्रभावित था। सही उत्तर है डी. वो जर्मन राष्ट्रवाद से प्रभावित था। सवाल निम्नलिखित में से कौन सी एक स्वतंत्रता पूर्व अवधि के दौरान बिहार में एक प्रमुख जाति नहीं थी? A. Bhumihar, B. Rajput, C. Kayastha, D. Kurmi. सही उत्तर है डी. कुर्मी। सवाल ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुनाव लड़ने वाले पहले भारतीय थे। A. Dadabhai Naoroji, B. Gopal Krishna Gokhale, C. Firoz Shah Mehta, D. W. C. Banerjee. सही उत्तर है डी. डब्ल्यू सी बैनर्जी। सवाल ब्रिटिश संसद के सदस्य के रूप में चुने गए पहले भारतीय कौन थे? A. R. C. Dutt, B. Dadabhai Naoroji, C. Ram Mohan Roy, D. Meghnad Desai. सही उत्तर है बी. दादाभाई नौरोजी। सवाल भारत में अप्रत्यक्ष चुनाव की प्रथा निम्नलिखित में से किस वर्ष शुरू की गई थी? ए. 1861, बी. अठारह सौ बानवे, सी. 1909, डी. 1919। सही उत्तर है बी. अठारह सौ बानवे। सवाल स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले देवबंद विद्वान का नाम बताइए। A. Abul Kalam Azad, B. Muhammad Ali Jinnah, C. Badruddin Tyabji, D. Chirag Ali. सही उत्तर है ए. अबुल कलाम आजाद। सवाल स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा वर्ष में की गई थी। ए. उन्नीस सौ सैंतालीस, बी. उन्नीस सौ अड़तालीस, सी. उन्नीस सौ इक्यावन, डी. उन्नीस सौ छप्पन।
सही उत्तर है बी 1948। सवाल भारत की पहली साम्यवादी सरकार के प्रांत में स्थापित किया गया था। A Tamil Nadu, B Andhra Pradesh, C Kerala, D Paschim Bengal. सही उत्तर है सी केरल। सवाल केरल में पहली साम्यवादी राज्य सरकार का गठन हुआ था। ए उन्नीस सौ तिरपन, बी उन्नीस सौ पचपन, सी उन्नीस सौ सत्तावन, डी उन्नीस सौ उनसठ। सही उत्तर है सी उन्नीस सौ सत्तावन। सवाल निम्नलिखित में से कौन नेहरू का पक्षधर था लेकिन गांधी का नहीं? ए सत्य, बी अहिंसा, सी अस्पृश्यता, डी भारी औद्योगिकरण। सही उत्तर है डी भारी औद्योगिकरण। सवाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में गांधी ने कहा था, गांधी मर सकते हैं लेकिन गांधीवाद हमेशा रहेगा? ए रामगढ़ सत्र 1940, बी लाहौर सत्र उन्नीस सौ उनतीस, सी कलकत्ता सत्र 1928, डी कराची सत्र 1931। सही उत्तर है डी कराची सत्र 1931। सवाल निम्नलिखित को सही कालानुक्रम में लिखिए। ए असहयोग आंदोलन, Nehru report, Simon commission, Bharat छोड़ो आंदोलन। बी असहयोग आंदोलन, Simon commission, Nehru report, Bharat छोड़ो आंदोलन। सी असहयोग आंदोलन, नेहरू रिपोर्ट, भारत छोड़ो आंदोलन, Simon commission. D Nehru report, Bharat छोड़ो आंदोलन, साइमन कमीशन, असहयोग आंदोलन। सही उत्तर है बी असहयोग आंदोलन, Simon commission, Nehru report, Bharat छोड़ो आंदोलन। सवाल निम्नलिखित के क्रम को निर्दिष्ट करें।
ए एक, साइमन कमीशन दो, सविनय अवज्ञा आंदोलन तीन, खुदाई खिदमतगर चार, सूरत का विभाजन। बी एक, साइमन कमीशन दो, सविनय अवज्ञा आंदोलन तीन, सूरत का विभाजन चार, खुदाई खिदमतगर। सी एक, खुदाई खिदमतगर दो, सविनय अवज्ञा आंदोलन तीन, सूरत का विभाजन चार, साइमन कमीशन। डी एक, सूरत का विभाजन दो, साइमन कमीशन तीन, सविनय अवज्ञा आंदोलन चार, खुदाई खिदमतगर। सही उत्तर है डी वन, सूरत का विभाजन दो, साइमन कमीशन तीन, सविनय अवज्ञा आंदोलन चार, खुदाई खिदमतगर। सवाल उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगर का आयोजन किसने किया था? A Abdul Ghaffar Khan, B Ali brothers, C Ansari brothers, D Maulana Abul Kalam Azad. सही उत्तर है ए अब्दुल गफ्फार खान। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A Awadh Kisan Sabha, Jawaharlal Nehru. B United Indian Patriotic Association, Sir Syed Ahmad Khan. C Akhil Bharatiya Kisan Sabha, Acharya Narendra Dev. D Radical Democratic Party, Mahatma Gandhi. सही उत्तर है D Radical Democratic Party, Mahatma Gandhi. सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A Motilal Nehru, Nehru report. B M K Gandhi Champaran आंदोलन। C S C Bose, Forward Bloc. D M A Jinnah, Khilafat आंदोलन। सही उत्तर है डी एम ए जिन्ना, खिलाफत आंदोलन। सवाल इतालवी पुनर्जागरण का प्रमुख कारण था। ए इटली में वैज्ञानिक विकास, बी अत्यधिक विकसित शिक्षा, सी विचारों को व्यक्त करने की स्वतंत्रता, डी धर्मनिरपेक्ष परंपराएं।
सही उत्तर है सी. विचारों को व्यक्त करने की स्वतंत्रता। सवाल अपार्थिव है। ए. लिंग भेदभाव से संबंधित एक प्रणाली। बी. आयु सेट से संबंधित एक प्रणाली। सी. संस्थागत नस्लीय अलगाव की दक्षिण अफ्रीका में एक प्रणाली। डी. अनथली का हिंदी अनुवाद। सही उत्तर है डी. अनथली का हिंदी अनुवाद। सवाल कौन सा कथन सही है? ए. सुकरात प्लेटो के शिष्य थे। बी. प्लेटो सुकरात का शिष्य था। सी. प्लेटो अरस्तु का शिष्य था। डी. सुकरात और प्लेटो अरस्तु के शिष्य थे। सही उत्तर है बी. प्लेटो सुकरात का शिष्य था। सवाल वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी की गई दीपावली घोषणा का संबंध था। ए. सांप्रदायिक समस्या। बी. डोमिनियन स्थिति। सी. श्रमिक नेताओं। डी. अस्पृश्यता। सही उत्तर है बी. डोमिनियन स्थिति। सवाल वेवल योजना किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? ए. 1942, बी. 1943, सी. 1944, डी. 1945। सही उत्तर है डी. 1945। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? A. Ghadar party Lala Lajpat Rai. B. Frontier Gandhi Khan Abdul Ghaffar. C. भारतीय राष्ट्रीय सेना सुभाष चंद्र बोस। डी. भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सही उत्तर है ए. गदर पार्टी लाला लाजपत राय। सवाल किसने कहा कि साम्राज्यवाद डोडो की तरह मर चुका है? A. Ramsay MacDonald. B. Winston Churchill. C. Clement Attlee. D. Lord Wavell. सही उत्तर है सी. क्लेमेंट एटली। सवाल किसने कहा यहाँ एक क्रांति हो रही है और हमें जल्दी से आगे बढ़ना चाहिए? A. Sir Stafford Cripps. B. Lord Patrick Lawrence. C. Lord Wavell. D. A. B. Sikandar.
सही उत्तर है ए सर स्टैफोर्ड क्रिप्स। सवाल प्रथम परमाणु बम का विस्फोट किस शहर में हुआ था? A Hiroshima, Japan, B Kabul, C Lisbon, D Rome. सही उत्तर है ए हिरोशिमा, जापान। सवाल फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत हुई थी। ए सत्रह सौ तिहत्तर, बी सत्रह सौ उन्यासी, सी सत्रह सौ सत्तावन, डी सत्रह सौ नवासी। सही उत्तर है डी सत्रह सौ नवासी। सवाल ऑपरेशन विजय किस देश के विरुद्ध चलाया गया? ए चीन, बी बांग्लादेश, सी नेपाल, डी पाकिस्तान। सही उत्तर है डी पाकिस्तान। सवाल किसान दिवस मनाया जाता है। ए तेईस मार्च, बी तेईस जून, सी तेईस सितंबर, डी तेईस दिसंबर। सही उत्तर है डी तेईस दिसंबर। सवाल नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे। A C V Raman, B Rabindranath Tagore, C Hargobind Khorana, D Amartya Sen. सही उत्तर है बी रविंद्रनाथ टैगोर। सवाल प्रथम अखिल भारतीय समाजवादी युवा कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? A Subhash Chandra Bose, B Acharya Narendra Dev, C Jawaharlal Nehru, D J B Kripalani. सही उत्तर है सी जवाहरलाल नेहरू। सवाल अलीपुर सेंट्रल जेल स्थित है। A Mumbai, B Kolkata, C Chennai, D Delhi. सही उत्तर है बी कोलकाता। सवाल ऑपरेशन पोलो का संबंध किससे है? ए भारत छोड़ो आंदोलन, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी जूनागढ़ राज्य में सैन्य कार्रवाई, डी हैदराबाद राज्य में सैन्य कार्रवाई।
सही उत्तर है डी हैदराबाद राज्य में सैन्य कार्रवाई। सवाल किस राज्य के सचिवालय भवन को लेखक भवन के नाम से जाना जाता है? A Assam, B Paschim Bengal, C Maharashtra, D Karnataka. सही उत्तर है बी पश्चिम बंगाल। सवाल भारत में शिक्षक दिवस मनाया जाता है। ए आठ मार्च, बी एक मार्च, सी चौदह जुलाई, डी पाँच सितंबर। सही उत्तर है डी पाँच सितंबर।